तो चलिए बनाते हैं gobhikekofte। जी हाँ, कोफ्ते सुनते ही तो मतलब मुँह में पानी आ जाता है। तो बहुत सारे कोफ्ते होते हैं, आज हम ट्राई करेंगे gobhikekofte। तो सबसे पहले गोभी ले लेना है, ऐसे बड़े पीसेस में अच्छे से वॉश कर लेना और अब इसे कद्दूकस कर लेना है ग्रेटर से, या आपके पास अगर चॉपर है तो उससे भी कर लेंगे। और थोड़ा सा नमक डाल के इसे अब साइड रख देंगे थोड़ी देर के लिए। फिर कढ़ाई में करेंगे तेल को गरम, उसमें डालेंगे जीरा और थोड़ा सा लहसुन, अदरक, प्याज और यहाँ पे टमाटर मैंने काट के रख लिया है। फिर जीरा जैसे ही तड़क जाए फिर लहसुन अदरक डाल देंगे और उसके बाद हम डालेंगे प्याज। ऐसे मैंने क्यूब्स में कट किए, डाइस कर लिए हैं और इसे थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे। प्याज को थोड़ी देर के लिए सौटे करना है, बस ट्रांसलूसेंट होने तक। ये देखो हल्के हल्के पिंक कलर के होने लगे हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और उसके बाद यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। फ्लेम लो रखनी है जब आप सूखे मसाले ऐड करेंगे तो। फिर यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से पका लेंगे और इसके बाद अच्छे से मिक्स करते हुए, स्टर करते हुए रहेंगे। उसके बाद डालेंगे यहाँ पे कटे हुए टमाटर। तो टमाटर मैंने यहाँ पे डाल दिया है। टमाटर डालने के बाद ही नमक डालेंगे और इसे मिक्स करके इसे ढक के पकने देंगे जब तक कि टमाटर जो थोड़ा मशी ना हो जाए। तो ये देखो टमाटर हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे दही। दही को लो फ्लेम पे करके डालना है और ढक्कन हटा के दही डालते हुए कंटिन्यूसली इसे चलाते रहना है ताकि दही जो है फटे ना। तो दही को भी थोड़ी देर के लिए पका लेना है, तब तक पकाना है जब तक कि देखना आप किनारे से ऐसे तेल ना अलग हो जाए। ये देखो एक तेल अलग हो गया है, मतलब दही पक चुका है। अब इसे ठंडा करके मिक्सर जार में इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे, स्मूथ सा पेस्ट तैयार करके साइड रख लेंगे। तो अब यहाँ पे जो हमने गोभी को नमक डाल के रखा था, इससे सारा पानी ऐसे निचोड़ लेना है और इसे एक बाउल में ले लेना है। तो पानी को फेंकना नहीं है, ये बाद में हम यूज़ करेंगे ग्रेवी बनाने के टाइम। तो अब यहाँ पे मैंने बारीक बारीक कटे हुए प्याज, मिर्च और धनिया पत्ते लिए हैं। अब इसे कद्दूकस किए हुए गोभी में डाल देंगे और यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला और यहाँ पे साथ स्वाद अनुसार नमक। फिर यहाँ पे डालेंगे बेसन। बेसन डालेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें बाइंडिंग चाहिए कोफ्ते में। तो गोभी में क्योंकि बहुत सारा पानी होता है निचोड़ने के बाद भी, तो इसे बाइंडिंग के लिए अच्छे से बेसन में से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा बेसन मैंने और, और ऐड किया है क्योंकि बाइंडिंग अच्छे से नहीं आ रही थी, मतलब उसके बाद यहाँ पे डालेंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से थोड़ा ना अच्छे क्रिस्पी बनेगा। अब इसे अच्छे से मिक्स करके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे और ये देखो एकदम स्मूथ सा बॉल बन के तैयार है। तो सारे कोफ्ते को ऐसे रेडी कर लेना है। और अब कढ़ाई में तेल गरम करके दो तीन बैचेस में ऐसे कोफ्ते को डालना है और जब ये थोड़े से पक जाएँ उसके बाद ही पलटना है हल्के हाथों से, मतलब नहीं तो फिर कोफ्ते टूट जाएँगे। तो ऐसे तेल ऊपर से मैंने छिटक दिया है ताकि अच्छे से पक जाए और फ्लेम रखना है मीडियम ताकि अंदर तक अच्छे से कोफ्ते पक जाए। ये देखो कलर कितना अच्छा आना स्टार्ट हो गया है। तो ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे पका लेना है कोफ्ते को और अब इसे निकाल लेंगे।
प्लेट में। और फिर यहाँ पे हम दूसरा बैच भी ऐसे ही डाल देंगे, कोफ्ते को फ्राई कर लेंगे। ये देखो मैंने दूसरा बैच भी यहाँ पे डाल दिया है, फिर इसे फ्राई करके निकाल लेंगे। तो कोफ्ते बिल्कुल हो गए हैं रेडी। ये देखो मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ, ये एकदम अंदर तक पके हुए हैं। अब करना क्या है, यहाँ पे तेज़ पत्ता और ये जावित्री और लौंग इलायची, यहाँ पे दालचीनी ले लेने हैं और गरम तेल में इसे डाल देना है। गरम मसाला के सबसे पहले उसे थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे। उसके बाद यहाँ पे धनिया पाउडर मैंने डाला है, इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद लाल मिर्च का पाउडर, अब इसे भी मिक्स कर लेंगे। और फिर जो हमने पेस्ट तैयार कर रखा था वो पेस्ट डाल देंगे और ब्लेंडर में अच्छे से धो के पानी से और ये भी डाल देंगे, क्योंकि हमें तो थोड़ी ग्रेवी ही चाहिए। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे पकाना है। और यहाँ पे मैंने शुगर ऐड किया है ताकि जो टमाटो की जो खटास है वो बैलेंस हो जाए। अब इसे ढक के पकाना है। देखो बॉयल एकदम अच्छे से आ गई है। इसे बीच बीच में चलाते भी रहना है ताकि नीचे से ना लगे। फिर यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी और गरम मसाला डाला है। तो क्योंकि ग्रेवी तो पकी हुई थी हमने तो ज़्यादा बस बॉयल आने तक ही वेट किया मैंने। और बस आप फ्राई किए हुए कोफ्ते को इसमें डाल देना है। कोफ्ते डालने के बाद इसे हल्के हाथों से मिक्स करके लो फ्लेम पे बस एक से दो मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि वो ग्रेवी जो है कोफ्ते के अंदर आ जाए। तो बस हमारा कोफ्ता बन के एकदम रेडी होगा लास्ट।